नमस्कार। कश्मीरी पंडितों के पलायन, दर्द और त्रासदी पर बनी विवेक अग्निहोत्री की फिल्म द कश्मीर फाइल्स को दर्शकों का जोरदार रिस्पांस मिल रहा है। फिल्म में एक किरदार ऐसा भी है जिसे लेकर सिनेमा घर के भीतर और बाहर भी चर्चा हो रही है। वो किरदार है आतंकी बिट्टा कराटे। फिल्म में 1990 के दशक में Kashmir में हुए नरसंहार को दिखाया गया है। उस नरसंहार के कातिलों में से एक बिट्टा कराटे का भी फिल्म में इंटरव्यू दिखाया गया है। इंटरव्यू में यह आतंकी बड़ी बेबाकी से 20 कश्मीरी पंडितों की हत्याएं करने का जुर्म कबूल कर रहा है। इसी बिट्टा कराटे का असली इंटरव्यू भी YouTube पर वायरल हो रहा है, जिसमें वो 20 लोगों के कत्ल की बात बता रहा है। इंटरव्यू में बिट्टा कहता है कि अगर उसे उसकी मां और भाई के मर्डर का भी ऑर्डर मिलता तो वो अपनी मां और भाई को भी मार देता। खास बात यह है कि इंटरव्यू में नरसंहार के सारे आरोप कबूलने वाला बिट्टा कराटे बाद में अपनी बातों से पलट गया था, लेकिन अब रियल लाइफ के इस दुर्दांत आतंकी बिट्टा कराटे की फाइल्स खोलने की तैयारी हो चुकी है। श्रीनगर कोर्ट में 31 साल बाद बिट्टा कराटे की फाइल खुलेगी। दरअसल श्रीनगर की कोर्ट में एक याचिका दर्ज की गई है, जिसमें बिट्टा कराटे के खिलाफ दर्ज केस वापस खोलने की मांग की गई। पीड़ित सतीश टिक्कू के परिवार ने एक्टिविस्ट विकास राणा की मदद से श्रीनगर कोर्ट में अपील दाखिल की है। वकील उत्सव बैस टिक्कू के परिवार की ओर से कोर्ट में पक्ष रखेंगे। यहां आपको ये बता दें कि टीवी इंटरव्यू में बिट्टा कराटे ने यह भी बताया था कि उसने किस तरह से उस वक्त 22 साल की Kashmiri Pandit सतीश कुमार टिक्कू की घाटी में सरेआम हत्या की थी। सतीश टिक्कू की हत्या करने के बाद ही बिट्टा कराटे ने Kashmir में कत्लेआम का कहर बरपाया था। अब आपको बताते हैं कि आखिर कौन है ये आतंकी बिट्टा कराटे। दरअसल बिट्टा कराटे उर्फ फारूक अहमद डार आज के समय में Jammu Kashmir लिबरेशन फ्रंट का मुखिया है। बिट्टा कराटे मार्शल आर्ट में ट्रेंड था और इसीलिए उसके नाम के आखिर में लोग कराटे लगाने लगे। साल 1990 में कश्मीरी पंडितों के नरसंहार के बाद बिट्टा कराटे राजनीति में उतर गया था। 2008 में अमरनाथ विवाद के दौरान उसे गिरफ्तार किया गया था। बिट्टा कराटे को 23 अक्टूबर 2006 को टाडा अदालत ने जमानत पर रिहा कर दिया था। बहरहाल अब माना जा रहा है कि बिट्टा कराटे के साथ यासीन मलिक के खिलाफ भी केस खोले जाएंगे। अगर ऐसा होता है तो कश्मीरी पंडितों को पहली दफे इंसाफ मिलने की उम्मीद जगेगी और फिल्म भी शायद अपने मकसद में कामयाब हो सकेगी।